रहा है। और जब ये एनिवर्सरी मंथ शुरू हुआ तो खुदा ने मुझे एक वर्ड दिया, एक शब्द दिया। वो शब्द था BREAKTHROUGH. वो बार बार खुदा मेरी आंखों के सामने लाते जा रहे थे। शब्द था BREAKTHROUGH, जिसका मतलब है सफलता, कामयाबी। आमीन। हम इस सफलता, इस BREAKTHROUGH को हम रिसीव करते हैं। और ये जो, अ, पाँच साल में और आप ने तो चलो हम अपने आप को अवेलेबल किया, पर ये पाँच साल यीशु की मर्जी से पूरे हुए। आमीन। क्योंकि Dua Ka Ghar की जो फाउंडेशन है, जो नींव है, वो खुद यीशु के ऊपर ही बनी है। यीशु ही मास्टर हैं, यीशु ही इसको चला रहे हैं। तो हम, यीशु हमें एक गिफ्ट देते हैं हमारे इस पाँच साल के पूरे होने पे। वो वर्ड जो दिया वो है BREAKTHROUGH. आमीन। आज इस BREAKTHROUGH वर्ड को हम संभालते हैं, इसको पकड़ते हैं और हम इसको आज क्लेम करते हैं। आमीन। BREAKTHROUGH, सफलता, कामयाबी। As a Christian, as a Christian हम बहुत सारी चीज़ों को हमने खुदा के सामने रखा हुआ है। एज ए क्रिश्चियन क्या, as a, as a human being, as a इंसान, हमारी बहुत सारी, हमारी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे हम कामयाबी को ढूंढ रहे हैं, जहाँ पे हम एक उस वक्त के इंतज़ार में हैं कि जब हमारे लिए समुंदर जो है दो हिस्से हो जाए और हम पार जा सकें। हम सब उस, आ, हम उस BREAKTHROUGH की एक इंतज़ार में हैं, किसी ना किसी, किसी ना किसी हमारी ज़िंदगी के हमारे आस्पेक्ट में। वो शायद वो शादी की हो सकती है, फाइनेंसेस हो सकते हैं कि किसी कोई शादी की इंतज़ार में है, कोई अपने बिजनेस, अपनी ऐसी जॉब के BREAKTHROUGH के इंतज़ार में है, कोई, कोई ऐसी हेल्थ कंडीशन से गुज़र रहा है कि जिसके लिए वो BREAKTHROUGH के इंतज़ार में है। अ, मैं भी हूँ उसमें, हमारी हेल्थ से, चाहे वो बड़ी देर से हो या कुछ देर की, हम लोग इंतज़ार कर रहे होते हैं कि बस हम इसमें से बाहर निकल पाएँ। कुछ रिलेशनशिप की रेस्टोरेशन के लिए दुआओं में लगे हुए हैं, अपने बच्चों के लिए, अपने फैमिली के लिए, और भी बहुत ऐसे हमारी ज़िंदगी के एरियाज हैं जहाँ पे हम उस कामयाबी, उस वक्त, उस, उस पॉइंट का इंतज़ार कर रहे हैं जहाँ पे हम उस BREAKTHROUGH को हासिल करें। आमीन।
कई बार हम सोचते हैं कि इतनी देर से हम खुदा के सामने बैठे हुए हैं, इतनी देर से दुआएं कर रहे हैं, इतनी देर से कलाम पढ़ते हैं, खुदा के साथ वफादारी से जुड़े हैं और हर चीज़ अपनी तरफ से बाइबल के अकॉर्डिंगली कर रहे हैं, पर फिर भी वो BREAKTHROUGH दिखाई नहीं दे रहा, उसको बहुत वक्त लग रहा है। एक बहुत ही एक प्यारा सा कोट जिसने मेरे दिल को छुआ, पास्टर चिप इंग्राम ने एक बात कही। वो कहते हैं कि हमें ये जानना है कि ये जो BREAKTHROUGH है, ये जो कामयाबी है, ये जो सफलता है, ये ऐसी चीज़ है जिसके लिए सिर्फ बैठ के इंतज़ार करने से नहीं आ जाती। कि सफलता, कामयाबी, BREAKTHROUGH की इंतज़ार में है तो हम सिर्फ ऐसे बैठे रहें और खुदा को खाली आवाज़ लगाते रहें तो BREAKTHROUGH वैसे नहीं आ जाता। BREAKTHROUGH, सफलता कैसे आती है? क्योंकि ये हम नहीं इंतज़ार में हमारे BREAKTHROUGH में, BREAKTHROUGH के लिए खुदा इंतज़ार में है कि हम कब उसके कहने के अकॉर्डिंगली जिएं। आमीन। कि सफलता के लिए खुदा इंतजार कर रहा है कि हम कब ओबीडिएंट हो जाएं, हमारी, हम कब उसके कहने के अकॉर्डिंगली हम उसकी मर्जी को पहचान पाएं, उसकी आवाज को सुन पाएं, ताकि जो कामयाबी, जो BREAKTHROUGH, जो प्रॉमिसेस उसने हमारे लिए रख छोड़े हैं वो हमारे लिए पूरे हो सकें। तो इसका मतलब BREAKTHROUGH जो है वो खाली बैठ के सिर्फ उस इंतजार का नहीं है नाम। BREAKTHROUGH खुदा की ओबीडियंस में आना बहुत ज़रूरी है अगर हमें वो कामयाबी चाहिए। बहुत से, जैसे अभी हमने बात की कि हमारी कामयाबी, जब हमें खुदा ने ये बात कही कि ये महीना, ये ब्लेसिंग कामयाबी की, BREAKTHROUGHs का मंथ है, तो हम देखें कि कोई ऐसी बैरियर्स तो नहीं हमारी ज़िंदगी में, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं जो हमारी इस कामयाबी और हमारे बीच में है। क्योंकि रिमेंबर वन थिंग, जब हम खुदा से कोई चीज़ मांगते हैं, जब हम खुदा से कोई चीज़ एक्सपेक्ट करते हैं, वो वाकई वो रिलीज कर देते हैं हेवन से। जब हम मांगते हैं वो हो जाता है, पर हमारी रिसीविंग में कई बार वक्त लग जाता है। कई बार एनिमी भी फाइट कर रहा है, वो आपके पास पहुँचने नहीं दे रहा। बहुत सी ऐसी चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं कि हमारी वो जो कामयाबी है वो उसमें वो बैरियर बन जाता है। देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे उस कामयाबी, उस सफलता, उस BREAKTHROUGH के बीच में खड़ी हैं। अनबिलीफ बहुत बड़ी चीज़ है, अविश्वास। हम मांगते हैं पर हमें मिल नहीं रहा क्योंकि हम खुद भी उस चीज़ पे विश्वास नहीं करते। हमें, हमने मांगा कि खुदा मुझे चंगाई दे, पर मुझे खुद ही विश्वास नहीं है कि मेरे को अभी आज ही चंगाई मिल सकती है। मैं खुद ही, जैसे डॉक्टर ने कहा तीन महीने लगेंगे, तो मैंने उस तीन महीने को रिसीव कर लिया। अगर कि तीन महीने ही लगेंगे तो मुझे मेरी जब दुआ करती हूँ मुझे जल्दी ठीक कर, मेरा अपना ही बिलीफ नहीं है उस चीज़ में, तो वो मेरा BREAKTHROUGH जो है हीलिंग का, वो कैसे मुझे राइट अवे मिलेगा क्योंकि मेरे बिलीफ में कमी आ गई है। Lack of persistence in prayer. हम, हमारी जो, जो लगातार प्रेयर लाइफ है, जो हम प्रेयर करते हैं, उसमें जब कमी आ जाती है तब भी हमारी ज़िंदगी का BREAKTHROUGH जो है वो डिले हो जाता है। हम एक दिन रोज़ा रखते हैं, दुआ करते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि राइट अवे रिजल्ट आ जाए, क्योंकि हम एक माइक्रोवेव फास्ट लाइफ में, फास्ट फूड वाली लाइफ में जी रहे हैं, जहाँ पे माइक्रोवेव में भी एक मिनट के लिए खाना रखते हैं तो वो भी सिक्सटी सेकंड पूरा किए बगैर पहले ही उसका डोर खोल देते हैं, कि वो भी इंतज़ार नहीं होता कि वो अपने साठ सेकंड जो हैं वो भी पूरा करे। मैं भी करती हूँ, पाँच सेकंड पहले ही निकाल लेती हूँ क्योंकि इंतज़ार नहीं होता। उसी तरह से हम जब दुआ करी और रोज़ा रखा तो जीसस को जैसे ऑर्डर पास कर दिया और जीसस ऑर्डर पूरा करे। He is not order taker, he is not order taker. वो हमारी कई बार वो कहता है, कलाम में लिखा कि लगातार दुआएँ करते रहें। तो कई बार वो एक दिन, एक हफ्ता, कुछ महीने, साल, शायद कुछ साल इस तरह भी हो सकते हैं, पर कभी अपनी दुआ को मत रोकें। हमारी फैमिली मेंबर्स की सैल्वेशन के लिए हो सकता है सालों साल बीत गए हों, पर उस दुआ को मत सोचें कि ये नहीं हो सकता। कोई नशे में फंसा हुआ है, उसकी उस आदत के लिए दुआ कर रहे हैं, करते रहें। कोई ब्रेक थ्रू चाहिए, हर वक्त दुआ करते रहें। मत सोचें कि इतनी देर हो गई, अभी तक तो हुआ नहीं तो कोई फायदा नहीं, करते रहें। Amen. Lack of persistence in prayer, वो जो लगातार वो दुआ में बने रहना, वो एक बहुत बड़ा बैरियर है हमारे ब्रेक थ्रू में। और क्या चीज बैरियर है? हमारी अपनी डिक्लेरेशंस हमारे ब्रेक थ्रू के ऊपर, हमारी अपनी बातें जो हम बोल देते हैं, हमारी अपनी डिक्लेरेशंस जो हमारे उन ब्रेक थ्रूज को रोक देती हैं। मैंने इस एग्जाम्पल को पिछले एक महीने में शायद कितनी बार दोहराया होगा कि मेरी अपनी जो हीलिंग थी, मेरी अपनी डिक्लेरेशन के कारण डिले हुई, जब मैंने डिपेंडेंसी रखी कि मुझे दवा ठीक करेगी, जब मेरी उस डिक्लेरेशन को एनिमी ने भी पकड़ लिया और, और कैसे उसको मेरे ही अगेंस्ट यूज किया, मेरे उन लफ्जों को, मेरी उस डिक्लेरेशन को, और मेरा जो हीलिंग का ब्रेक थ्रू था उसको, उसको डिले कर दिया मेरी अपनी डिक्लेरेशन ने। उसी तरह से बहुत सारी चीजें हम बोल जाते हैं अपने लिए जो हमारे ब्रेक थ्रू को देरी से दे, कर, देरी कर जाती हैं। बहुत सारी ऐसी बातें जो हम शायद किसी और के लिए भी कह जाते हैं। कई बार आ, एक बहुत, जब हम आज डिक्लेरेशन की बात कर रहे हैं तो ये बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि जब भी आप किसी के लिए बात करें, बड़ा सोच समझ के बोलें। खुदा के खादिमों के लिए खास, क्योंकि कलाम भी कहता है do not touch my anointed ones, कि जो खुदा के मस्सा किए हुए, जो खुदा के खादिम हैं, उनके खिलाफ कुछ नहीं बोलें। इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे पूरा इसके आने वाले दिनों में। I would definitely focus on this क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। हम ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें बोल जाते हैं कई बार, क्योंकि हमारी ऐसी कोई बात बोली हुई शायद हमारी जो अपनी ब्रेक थ्रू है उसको डिले कर देती है, क्योंकि हमने किसी खुदा के बंदे के, खुदा के चुने हुए के खिलाफ कुछ बोल दिया हो। इसलिए अपने आप को बड़ा कंट्रोल करें। ये वक्त कौन सा है? End times. एंड टाइम्स में अपने आप को अपने आप को सही करने का वक्त है। अगर पता चलता है कुछ मिनट बाकी हैं जिंदगी के, तो माफियां मांगने में वक्त बिताएंगे कि माफी दे खुदा हमें। तो वो माफियां मांगने में वक्त बिताने बताना तो ठीक है, पर अपनी जिंदगी को इसी तरह से कर लें कि ऐसी कोई जगह ही ना हो कि हम ऐसा कुछ काम ही ना करें जो खुदा के अगेंस्ट हो जाए। आ, इसमें मैं दो मिनट और लूंगी कि अगर हम देखते हैं साउल जो था, साउल के ऊपर से खुदा ने खुद ही उस आ, अपना पाक रूह ले लिया था और दुष्ट आत्मा भेज दी थी। और जब दाऊद जब दाऊद और जब उस जंग में उसको मौका भी मिला कि जब उसने साउल के कपड़े का हिस्सा थोड़ा सा काटा एज ए प्रूफ कि वो चाहता तो उसको वहां पे मार सकता था, पर उसने क्यों नहीं मारा? उसने कहा कि ये खुदा का अनॉइंटेड वन है। पर उस वक्त उसके अंदर तो पाक रूह भी नहीं था, पर खुदा का चुना हुआ था। इसलिए बहुत बहुत ख्याल रखें कि डिक्लेयर डिक्लेरेशंस हम क्या करते हैं, हम क्या बातें अपनी जबान से बोलते हैं, क्योंकि कई बार हमारी जो फिजूल सी बात है उसके कारण हमारा जो BREAKTHROUGH है वो डिले हो जाता है। कई बार और क्या बैरियर्स हैं जो हमें हमारी कामयाबी, हमारी सफलता को रोकते हैं? हमारे सेल्फ सेंटर्ड मोटिव्स, क्योंकि कई बार हमारी जो ख्वाहिशें हैं वो सिर्फ हमारे से, हमारी अपनी चंगाई से रिलेटेड हैं। सिर्फ हम अपनी चंगाई को चाहते हैं, खुदा का उसमें से कोई कनेक्शन नहीं है। रितिंदर और रिंकल जब चर्च में आए उस वक्त हमें वो हम गाड़ी के लिए दुआ कर रहे थे कि खुदा इनको गाड़ी दे ताकि ये आराम से चर्च आ सकें। पर उस वक्त इन्होंने क्या मोटिव था गाड़ी लेने का? ताकि चर्च में आए। इन्होंने दुआ कराई कि चर्च में औरों को भी ला सकें और और चर्च के कामों में, खुदा के कामों में अपने आप को इस्तेमाल करें। जब मोटिव ऐसा होता है तो खुदा ब्लेस करता है, BREAKTHROUGH मिल जाता है। और आप सब, हम सब, मैं Dua Ka Ghar के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ। इतने सर्विंग जो हाथ हैं वो यहाँ पे खुदा ने दिए, बट इसको इसी तरह से रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मोटिव जब शुरू होता है, पर्पस शुरू बड़े अच्छे तरीके से होता है, पर एनिमी आपके उस मोटिव को, उस जो आपकी जो सर्विंग की चाहत है उसको चुराने के लिए भी तैयार बैठा है। वो उसको स्टील भी कर सकता है और जो आपकी बरकत रखी है वो डिले हो जाती है, BREAKTHROUGH जो है वो डिले हो जाता है। इसलिए हमेशा अपने आप को हम्बल और खुदा की, सिर्फ खुदा की तरफ देखना है। आमीन। जोना जो था, जोना उसको वो खुदा के कहने से अगेंस्ट चल रहा था। खुदा ने कहाँ जाने को कहा? निनवा जाने के लिए। और जोना कौन सी बोट में तय-, सवार हो गया? तरशीश जाने के लिए। अब खुदा ने तो कहा आपको, आपने एक डायरेक्शन में जाना है, पर अब आप खुदा की मर्जी के अगेंस्ट किसी और डायरेक्शन पे जाने के लिए तैयार हो गए, भागना शुरू किया खुदा से, क्योंकि खुदा का राह मुश्किल है, क्योंकि इस दुनिया की ये जो बहुत सारी गलत चीजें खुदा छोड़ने के लिए कहता है। तो क्या हुआ? जोना भागा, पर खुदा को अपना काम कराना आता है। खुदा ने मछली के थ्रू उसको फिर निनवा में लाया। हम अपनी जिंदगी की तरफ देखें, BREAKTHROUGH को अगर आप अपनी कामयाबी, सफलता को ढूंढ रहे हैं, अपनी जिंदगी का जायजा लें कि कहीं हम खुदा के काम से, खुदा की बात से कहीं भाग तो नहीं रहे। You are not running away कहीं खुदा से। दूसरे का बहुत अच्छी तरह से दिख जाता है कि इसको तो ये कहा था, ये ऐसा खुदा की राह पे नहीं चल रहा। पर आज मैं कहूंगी एंड टाइम्स, इस वक्त दूसरे को बिल्कुल देखना बंद करके अपनी जिंदगी का जायजा लें कि हमारी जिंदगी में इस वक्त क्या चल रहा है। आमीन। गाड़ी हम सब चलाते हैं, हमारी गाड़ी में एक सुई लगी होती है, नीडल, जो हमें बताती है कि गैस कितनी रह गई गाड़ी में। और जब बिल्कुल एम्प्टी के पास वो नीडल पहुंचने लगती है तो हमें पता चल जाता है कि अब हमें नेक्स्ट स्टॉप में, नेक्स्ट गैस स्टेशन में गैस फिल करवानी है। पर अगर हम गैस फिल करवाए बगैर हम चलते जाएं, चलते जाएं, चलते जाएं, एक पॉइंट पे गाड़ी रुक जाएगी और उसके बाद हम कहें जीसस अब आप अपना मिरेकल भेजें। उसके बाद हम दुआएं करें जीसस गैस खत्म हो गई, अब हमें BREAKTHROUGH चाहिए, गैस कहीं से मिल जाए।
एम्प्टी का साइन तो दिख रहा था, रुकना था, हमें रिफिल करना था। हम कई बार इसी तरह से अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में भी चल रहे होते हैं, हम भाग रहे होते हैं, हम बस सोचते हैं नहीं हर चीज़ कि जीसस इसी तरह से कर देंगे, पर जीसस ने कहा रुक जाने के लिए भी कई बार रुकना भी बहुत ज़रूर है, नहीं तो वो एम्प्टी हो जाए और उसके बाद हम कहें कि जीसस आप हमें अब गैस के लिए भेजो, तो जीसस तो बड़े अच्छे हैं, जीसस तो वो भी इंतज़ाम कर देते हैं। रोमन्स 8:28, हम जो भी कुछ हमसे वो इतना प्यार करते हैं कि हमेशा हमारे लिए हर हालात में से चंगाई निकल आती है। आ, मैं अब आ, इस कुछ सालों पहले, मैं तब सेरा आदि बहुत छोटे थे, मैं ड्राइव कर रही थी, इसी तरह एम्प्टी मुझे दिखा नहीं, मुझे पता नहीं चला, वो मेरी आ, मुझसे पता नहीं चला कि गैस ख़त्म हो रही है, और बड़ा स्नो थी, बहुत बर्फ़ पड़ी हुई थी, शाम का वक्त था और हम जा रहे हैं, ड्राइव कर रही हूँ मैं, और एकदम गैस ख़त्म हो गई। और जब गैस ख़त्म हुई, दोनों छोटे बच्चे और मेरा सेल फोन डेड पड़ा था और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूं, बच्चों को छोड़ के कैसे, और ठंड और ये सारे हालात। आ, एक एक शख्स अचानक पैदल चलते हुए वो आए, मैंने इमरजेंसी लाइट ऑन की थी, तो उन्होंने पूछा क्या हुआ, तो मैंने कहा कि गैस ख़त्म हो गई है। तो he said कि इधर आगे गैस स्टेशन है, तो मैं वहाँ से आपके लिए गैस ले आता हूँ। एंड मेरे पास एक पानी की बॉटल थी, मैंने उनको वो पानी की बॉटल पकड़ाई कि इसमें आप ला दीजिए। मुझे नहीं पता था कि इस पानी की बॉटल में गैस नहीं डलवा सकते। तो आ, थोड़ी देर लगी और वो वापस चल के आ रहे हैं। गैस का जो वो जो केन मिलता है, कंटेनर मिलता है जो स्पेशल गैस के लिए होता है, वो भरा हुआ कंटेनर लाए, उन्होंने मेरी गाड़ी में डाला और मैं मैं उनको आ, मैंने इतना मैं thank you कर रही थी कि खुदा ने कैसे ऐसे मिरेकल किया कि वो गैस लेके आ रहे हैं और मेरी गाड़ी में डाल रहे हैं। तो मैंने उनसे उनको पैसे देने लगी, तो मुझे कहते नहीं, मुझे पैसे भी नहीं लेने, मुझे ये आज मेरा आज का अच्छा काम हो जाएगा आपके लिए। मैं ऐसे हैरान थी, गैस भी लाए, कंटेनर भी लाए, डाल भी दिया और मुझे एकदम समझ ही नहीं आ रहा था कि ये हुआ क्या है। तो मैं गाड़ी में मैंने गाड़ी में बैठी चलाना शुरू किया, तो वो आगे से ऐसे चल रहे थे, तो मुझे लगा इनको एटलीस्ट मैं कहीं पे ड्रॉप तो कर दूं। तो थोड़ी देर मैं दो मिनट के लिए शायद मैं चली होंगी और कोई और जगह नहीं थी और मैं ढूंढ रही हूँ, वो कहीं नजर नहीं आए मुझे, कहीं नजर नहीं आए। कोई जाने की कोई जगह नहीं थी कि कोई दाएं बाएं कोई और सड़क, ऐसा कुछ नहीं था और वो मुझे कहीं पे नजर ही नहीं आ रहे। खुदा ऐसा ब्रेक थ्रू दे देता है, पर अब एक बार दिया, मैं हर बार अगर कहूं जीसस अब आप ऐसा ही इंतजाम मेरे लिए कर दें, तो that's not going to happen. पर अगर कुछ गलती हो जाती है, हमसे कहीं रह जाती है, खुदा रोमन्स 8:28 हर चीज मिलकर भलाई पैदा करता है उसके लिए जो उससे मोहब्बत करते हैं और जो उसके इरादे के मुताबिक बुलाए गए हैं। आमीन, हालेलुया। लीप ऑफ फेथ, ये ब्रेक थ्रू के लिए, कामयाबी के लिए कई बार हमें इस तरह लीप ऑफ फेथ लेना पड़ता है। कई बार वो जो फेथ की कमी होती है तो हम चट्टान के इस साइड बैठे रहें तो हम सोच ही नहीं सकते कि हम दूसरे पार पहुंच सकते हैं। पर जब खुदा आपको आवाज लगाए कि do it, बहुत इम्पॉसिबल लगता है, पर आप जब खुदा की आवाज सुने तो वो जो लीप ऑफ फेथ है वो आप ले सकते हैं। और मैं सच में बड़े, अ, अ, बड़े ईमान से ये बात कह सकती हूँ। जब मैं इस तस्वीर को देख रही थी तो मैं सोच रही थी कि अगर मैं ऐसे जंप कर रही हूँ और बीच से नीचे गिर जाऊं तब क्या हो, तब भी मुझे आया रोमन्स 8:28। <laughs> हालेलुया। खुदा हमसे इतना प्यार करता है कि हम कुछ भी करें, खुदा हमें कहता है कर, और अगर हम कामयाब ना भी हो सके उसमें से भी चंगाई निकाल सकता है। आमीन, हालेलुया। तो उसके नाम पे कई बार वो आपको अपना शहर, अपनी जॉब, अपनी बहुत सी चीजें छोड़ने की भी बात कहता है, और जब वो कहता है तो उसके नाम पे, उसके विश्वास पे जब आप उसको फॉलो करते हैं तो आप हमेशा उस ब्रेक थ्रू में वो आपके लिए सी अपार्ट हो जाता है। आमीन। गलेशियंस 6 वर्स 7, गलातियों की किताब उसके 6 उसके 7वें वर्स में लिखा, do not be deceived, God is not mocked, for whatever one sows that will he also reap. जो बोता है वही काटेगा। अब हम अपनी ब्रेक थ्रू की इंतजार में हैं, इंतजार कर रहे हैं अपनी कामयाबी की, कुछ बीमारी से निकलने की, कुछ रेस्टोरेशन की, फाइनेंसेस की, बहुत सारी हमारी चीजें हैं, पर हम बीज क्या रहे हैं? I just loved this picture. कि इस पिक्चर में सीड डाल रहे हैं हम अपनी पूरे दिन में, हम अपनी जिंदगी में कौन से सीड डाल रहे हैं? अगर हम सीड डाल रहे हैं कंप्लेंट्स के, हम खुदा से कंप्लेंट कर रहे हैं बार बार कि जो चीजें नहीं हैं उसकी कंप्लेंट, हम डाउट के, क्योंकि हमें शक रहता है, पता नहीं खुदा ने मेरी आवाज सुनी या नहीं, पता नहीं वो है भी या नहीं, बहुत सी ऐसी बातें। फियर का, डर का, हर वक्त उस डर में रहना, क्योंकि खुदा ने हमें डर का आत्मा नहीं दिया। बाइबल में 365 बार लिखा डू नॉट फियर, डर मत। तो मतलब एक एक दिन के लिए खुदा कहता मत डर, जो भी हालात हैं, जो भी सिचुएशन है, उसमें डर मत। ये एनिमी डराता है बड़े तरीकों से, वो डराता है कि तेरा ये खत्म, ये खराब, ये सब, वो क्योंकि वो तो है ही झूठा, वो है ही चोर, वो अपने काम में लगा है। पर हम कौन सा सीड डाल रहे हैं? हम अपनी कौन सा, क्या गॉसिप, क्या बैक बाइटिंग, कौन कौन से सीड डल रहे हैं? क्योंकि अभी हमने गलातियों 6:7 में देखा, जो बीजेंगे वही तो पेड़ आएगा। तो अगर हम बीज गलत डाल रहे हैं तो हमारा ब्रेक थ्रू नहीं आएगा, वो कामयाबी जो है वो हमें नहीं मिल सकती अगर हमारा बीज जो है, सीड जो है वो गलत हो गया। हमारी सोची, हमारी थॉट्स, मैं बहुत फोकस कर रही हूँ आजकल इन थॉट्स के ऊपर, क्योंकि ये जो थॉट्स हैं ये हमारे सर के अंदर आके हमारी बॉडी को भी वो क्या कर देती हैं, अपने बस में कर लेती हैं, क्योंकि हम बॉडी से भी कुछ नहीं कर पाते, हम खुदा के लिए बहुत कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि एनिमी थॉट्स से भी हमारे अंदर आ जाता है। रमन जी ने कुछ साल पहले एक बहुत प्यारी सी वो बात बताई थी, बिलीफ की, फेथ की। ये सब हमारे अंदर ही चल रहा होता है। ये जो फेथ का सिलसिला है, to receive and not receive, ये दोनों चीजें हमारे अंदर चल रही होती हैं। वो जो स्टोरी आपने बताई थी उस औरत की जो कहती है पेड़, जब कलाम कहता है कि ये खुदा के नाम पे अगर पहाड़ को भी कहेंगे विश्वास से तो पहाड़ भी पानी में गिर जाएगा। तो उस औरत ने सुना और आके अपने घर के आगे के पेड़ को कहती है कि तू गिर जा, और वो अंदर जाती है और देखती है गिरा ही नहीं। शाम को फिर कहती है कि तू गिर जा, यीशु के नाम में गिर पड़, फिर नहीं गिरा, दोबारा नहीं गिरा, अगले दिन नहीं गिरा। और क्या कहती है जाके, मुझे तो पहले ही पता था कि तूने नहीं गिरना। ये कहाँ पे था पता? यहाँ पे। मुझे तो पहले ही पता है ये नहीं होना। मुझ-, अगर इस बिलीफ के साथ मुझे तो पता है क्योंकि किसी ने कह दिया, शायद डॉक्टर ने कह दिया कि ऐसा नहीं हो सकता। अब हम उसको पकड़ के हम बिलीफ का जो लीप ऑफ फेथ है वो ले नहीं सकेंगे। शायद किसी ने आपको कुछ गलत रिपोर्ट, कुछ गलत, आम, कुलविंदर की जब बात हुई, उसकी रिपोर्ट क्या कहती थी कि उसका बेबी का सर ही नहीं डेवलप हुआ, एबॉर्शन की, एबॉर्ट करने की उसको वो, वो क्या देते हैं प्रिस्क्रिप्शन जो भी देते हैं वो दे दी कि जाके अपने बेबी को एबॉर्ट करा लो। पर उसकी, उसने क्या किया, उसने दुआ कराई, उसने दुआ कराई और जब दुआ के बाद दोबारा अल्ट्रासाउंड वाले के पास गई तो क्या पता चला कि वो रिपोर्ट ही किसी और की थी। वो अबॉर्शन क्लिनिक में भी जा सकती थी। कौन जाता है दोबारा रिपोर्ट को दोबारा रिकन्फर्म करने के लिए? पर उसका जो फेथ था और जो जहन में, क्योंकि जब हम फेथ रखते हैं, जब हम दिल के अंदर सोचते हैं this is what I am going to get, मुझे जीसस देंगे, जीसस ने कर दिया है, then it is done for you. Hebrew के 11:1 में क्या लिखा? न, इल-, इब्रानियों की किताब उसका 11 उसका पहला, ये तमन्ना का फेवरेट वर्स है। Now faith is the assurance of things hoped for, the convic-, conviction of things not seen. अनदेखी चीजों का प्रमाण।
अब विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है।
दिखती नहीं है, दिखती नहीं है। कई बार इस फेथ की कमी के कारण हमारा जो कामयाबी है, जो BREAKTHROUGH है, वो डिले हो जाता है। तो आज हम, आज अगर खुदा ने ये BREAKTHROUGH वर्ड दिया हमें, आज हम इसको पकड़ के रखेंगे इस कामयाबी को। जो भी चीजें आपकी जिंदगी में कहीं पे भी आपको लग रहा है डिले हो गई या मिल नहीं रही, हो नहीं रहा, you ask आज and it will be done for you. Amen, hallelujah.
अब ये तो सी बैरियर्स थे जो हमें रोक रहे थे BREAKTHROUGH के पास जाने के, वो BREAKTHROUGH के पास पहुँचने के लिए हमें रोक रहे थे। तो ये ब्रेक डाउन से BREAKTHROUGH में कैसे पहुँचे? ब्रोकननेस से, टूटेपन से हम उस कामयाबी में कैसे पहुँचे? सबसे बड़ी बात बिलीव। सबसे बड़ा बैरियर क्या था? अनबिलीफ, अविश्वास। बिलीविंग, क्योंकि जब बिलीव करेंगे, जो विश्वास करेगा वो पाएगा। जैसा तेरा विश्वास है वैसा तेरे लिए हो जाएगा। और ये जो विश्वास है अनदेखी चीजों का प्रमाण। नवनीत जी, आज आप आए क्योंकि आज आपने विश्वास किया। ये विश्वास है जो आज आपको यीशु के कदमों में लाया है। और कलाम कहता है जैसा तेरा विश्वास है वैसा तेरे लिए हो गया। हालेलुया। हमने विश्वास रख के बड़ी चीजों को मांगा है और हमने उन आंखों, अपनी आंखों से उन चीजों को होते हुए देखा है। ऐसी ऐसी ये, ये Dua Ka Ghar इतनी बड़ी चीज खुदा ने आज जो Dua Ka Ghar को जिस मुकाम पे पहुंचाया है, ये सिर्फ विश्वास हमारा कि खुदा ने जो कहा, जो जब सिर्फ तेरह लोग जुड़ते थे रात को कॉन्फ्रेंस कॉल में, सिर्फ थर्टीन लोग जुड़ते थे और खुदा ने विजन दिखाया था, ऐसे दिखाया था कि इतने लोग हैं कि दीवार नहीं है। और तब खुदा ने कहा था कि दीवार मैं रहूंगा तुम्हारे बीच में। तो आज उस वक्त उसको बिलीव किया, यस दिस विल हैपन, पर वो ओवरनाइट तो कुछ नहीं हुआ। आज वो बिलीव जो किया, आज खुदा हमें उस तरफ लेके जा रहा है। आमीन। बिलीविंग। मार्क इलेवन ट्वेंटी फोर कहता है, और आज मैं चाहती हूं इस मरकस ग्यारह चौबीस, Mark eleven twenty four, mark in your books today. आज अपनी बाइबल में इसको मार्क कर लें, क्योंकि लिखा है, therefore I tell you whatever you ask in prayer, amen, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया और तुम्हारे लिए हो जाएगा।
Hallelujah. Hallelujah. अभी आप सबके पास आपके फोन्स हैं, कॉपी पेंसिल नहीं है, फोन हर किसी के पास होगा। उसमें नोट्स एक सेक्शन है, नोट्स के सेक्शन में जाके लिखें अभी कौन सी चीज है जो आपकी ख्वाहिश है, कौन सी चीज है जिसकी BREAKTHROUGH की इंतजार में है, कौन सी ऐसी चीज है जो आप जिसकी चाहत रख रहे हैं और अभी तक नहीं हुआ। आज, आज इस वक्त बाप जी आपके तख्त के सामने हम बैठे हैं। बाप जी आपका तख्त लगा है और बाप जी आपके कलाम में से, आपके कलाम में से आपके पाक रूह ने जब ये कलाम में से मरकुस 11:24 हमें दी, आज हम सब मिलके यीशु के नाम में आज हम इस वर्स को हमारी जिंदगियों में हम आज रिसीव करते हैं। In the name of Jesus, यीशु के नाम में, यीशु के नाम में। जो लिखा जैसा तेरा विश्वास है, it is yours, it is yours. आज हम रिसीव करते हैं और पाक रूह आप रिलीज करें, रिलीज करें आज इस ब्लेसिंग को, क्योंकि पाक रूह आपके लिए तो कोई बैरियर नहीं। यहाँ पे तो हम बहुत कम लोग हैं जो इस वक्त ऑनलाइन आपके नाम से, ईमान से आपके सामने बैठे हैं। आज उनका आपके सामने बैठना BREAKTHROUGH का दिन बन जाए। हालेलुया, हालेलुया। आज यीशु के कदमों में आना आज कामयाबी, वो सफलता का मोमेंट बन जाए in the name of Jesus. आज आपने जहां लिखा वहां पे तारीख भी आ गई है और हम इन टेस्टमनीज को आज के दिन की इस BREAKTHROUGH की टेस्टमनीज को आने वाले दिनों में हम रिसीव करते हैं। इन गवाहियों को हम छू कर देखेंगे, tangible blessings in the name of Jesus. आमीन। ऐसे मुझ I know आप थोड़े से हैं यहाँ पे, आप तो लाउडली बोल सकते हैं आमेन, बिग आमेन, हालेलुया, ऐसे बोल रही हैं, hallelujah, amen, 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 thank you Jesus. Errol को मैं ब्लेस करती हूँ जो बड़े माइक को बड़े, अ, अच्छी तरह से रखता है कि मुझे, अ, बहुत ज़्यादा ऊंचा नहीं बोलना पड़ता, पर आमेन ऊंचा सा हो जाता है। आमेन, हालेलुया। बिलीविंग, और खाली बिलीविंग नहीं, टेकिंग एक्शन, एक्शन, क्योंकि याकूब की किताब जेम्स चैप्टर 2 उसका 17 वर्स कहता है, so also faith by itself, if it does not have works, is dead. कि फेथ तो है, बिलीव तो किया, फेथ तो रखा, पर वो बिना अगर एक्शन नहीं लिया तो वो डेड है।
नवनीत जी, आप, आपने बिलीव किया, फेथ रखा और आप बैठे नहीं रहे। आपने कहा मुझे तो अपने बेटे की शिफा लेनी है और मैं तो यीशु के कदमों में जाऊंगा। आमीन। फेथ रखा, एक्शन लिया। Can you see this thing कि फेथ एंड एक्शन ये दोनों चीजें इकट्ठे काम करती हैं। सिर्फ बैठ के, सिर्फ बैठ के गाड़ी को चलाना और गैस स्टेशन में ना रुकना आपकी गाड़ी में गैस नहीं फिल करेगा। आपको एक्शन भी साथ में लेना पड़ेगा। आमीन। आप पढ़ेंगे रमन जी जेम्स टू का सेवनटीन।
वैसे ही विश्वास भी यदि कर्म सहित ना हो तो अपने स्वभाव में मरा हुआ है।
बिल्कुल, आमीन। और, और रिमेंबर वन थिंग, हम लोग, हम सभी के पर्सनल सेवियर हैं जीसस। जीसस का रिलेशनशिप हम सबसे, वो हम सबसे प्यार करते हैं, हम सबकी आवाज को वो सुनते हैं। कई बार हम अपने, अपनी काम के लिए दूसरों पे बहुत डिपेंडेंट हो जाते हैं कि तू दुआ कर देना, आप दुआ कर देना, आप दुआ कर देना, और खुद नहीं करते, खुद नहीं करते। फेथ है कि ये दुआ करेंगे हो जाएगा, और खुद नहीं करते। जब खुद ही नहीं किया, विदाउट एक्शन, खुद भी दुआ करनी है, खुद भी वैसे जब दुआ करेंगे तो वो सब मिलकर वो आपका जो मांगा वो पूरा हो जाएगा। आमीन। क्योंकि मैंने कुछ, अ, खुदा के खादिमों को कहते सुना है कि वो कहते हैं कि अगर आपको दुआ करानी है तो सिर्फ मेरे पास आना है, मैं दुआ करूंगा तब तभी खुदा के पास पहुंचेगी, क्योंकि मैं खुदा का खादिम हूं। I am, मुझे कोई परवाह नहीं है कहने में, एब्सोल्युटली गलत है ये। आपका रिलेशनशिप, आपका, आपका हर किसी का, जब हम यीशु को प्यार करते हैं, ज़बूर चौंतीस के पंद्रह में लिखा, उसकी नज़र हर वक्त धर्मी के ऊपर रहती है, उसके कान हर वक्त दुआओं पे लगे रहते हैं। तो डजंट मैटर आप कौन हो, वी आर ऑल सिनर्स, हम सब गुनहगार हैं, हम सब गुनहगार हैं। और जब हम रिपेंट करते हैं, जब हम माफ़ी मांगते हैं, तो खुदा हम सबसे प्यार करता है। आमीन। तो जो आप अपने घर में अपने घुटनों में आके यीशु को आवाज़ लगाते हैं, वो आवाज़ यीशु के कान में चली जाती है। हम किसी पे इस तरह से डिपेंडेंट नहीं है कि अगर ये दुआ वो इंसान करेगा तभी पूरी होगी। खुदा ने हमें BREAKTHROUGH चाहिए, वो सफलता चाहिए, खुद अपने आप को दुआओं में इतना स्ट्रांग कर लें। आमीन। बाकी हम सब हैं एक दूसरे के लिए सपोर्ट करने के लिए दुआओं को।
हालेलुया। एक बहुत बड़ी स्टोरी, द बिगेस्ट स्टोरी जो मेरी नज़र में ब्रेक थ्रू की in history, in the Bible, Matthew 9:20 to 22। BREAKTHROUGH, ये किस औरत की स्टोरी जो 12 साल से, जिसको 12 इयर्स से ब्लीडिंग की प्रॉब्लम थी। अब ये जो 12 साल से, जस्ट इमेजिन 12 इयर्स, बोलने की बात है कि 12 साल एक ह्यूमन बॉडी किस तरह से 12 साल से जो ब्लीड कर रही हो, तो उसकी हालत को आप जस्ट इमेजिन करके देखें कैसे उसकी हालत होगी। उस ज़माने में जो ब्लीडिंग की जिसको इश्यू होता था उसको नापाक समझा जाता था कि वो अनटचेबल थी। तो इसका मतलब कि जो पुरानी हिस्ट्री की बुक से पता चलता है कि उसकी सारी फैमिली ने भी उसको छोड़ दिया। तो क्या हुआ, वो बिल्कुल अकेली थी, वो अकेली थी, वो बीमार थी, बड़ी अमीर थी, उसने बहुत इलाज करवाया पर उसको ब्रेक थ्रू नहीं मिला, उसको हीलिंग नहीं मिली। और मैं मैं इस, आज उस जब ब्रेक थ्रू की बात आ रही थी और मैं इस लेडी के बारे में बहुत डीपली सोच रही थी कि किस तरह वो तो आउटकास्टेड होगी, निकाली गई होगी, कोई उसको छूता नहीं, वो बीमारी में खुद ही खाना बनाती होगी, कोई बात करने के लिए भी नहीं होगा उसके पास कि जिससे दुख सुख कर सके शेयर, कोई उसके करीब नहीं आता होगा, कोई उसके घर नहीं जाता होगा, वो किसी के घर में जा नहीं सकती होगी। कितनी तकलीफ में होगी वो। उसकी तकलीफ को जस्ट थोड़ा सा अगर हम उसको सोच के देखें कि उसकी कैसी तकलीफ थी और उसको क्या पता चला कि जीसस आ रहे हैं। उसको पता चलता है कि जीसस आ रहे हैं। और अब इस इस औरत को इस औरत को अलाउड तो नहीं था कि भीड़ के बीच में जाए। अब जीसस जहां से गुजरते हैं, इतनी भीड़ है जीसस के इर्द गिर्द, इतनी भीड़ है, she is not allowed to go near Jesus. Jesus के करीब जाना उसको, क्योंकि वो नापाक है, उसको उसको तो घर से निकलना भी उसको अलाउड नहीं होगा। पर सबसे पहला काम उसने क्या किया? बिलीव किया। सबसे बड़ा काम उसने जो किया, सबसे पहले उसने क्या किया? अपना ब्रेक थ्रू लेने के लिए उसने बिलीव किया कि जीसस मुझे चंगा कर सकते हैं। तो आज मैं आपको दोबारा से, मे बी हम पैदाइशी क्रिश्चियन हैं, मे बी हम बहुत अच्छी तरह से जुड़े हैं, पर आज फिर मैं एक बार आपको याद करवाना चाहूंगी और मैं दोबारा से उस विश्वास के उस पॉइंट पे चाहती हूँ हम वापस आएं, क्योंकि हमें बार-बार रिफ्रेश होने की ज़रूरत पड़ती है कि उसको ब्रेक थ्रू चाहिए था। उसने क्या किया? उसने बिलीव किया, उसने विश्वास किया सबसे पहले कि यीशु मुझे चंगा कर सकते हैं। आमीन। आज मैं चाहती हूं उस विश्वास को दोबारा अपने अंदर भरें इस वक्त कि यस, जो भी मेरी दुख, तकलीफ, कमी, कमजोरी कुछ भी है, यीशु उसको, उसको पूरा कर सकते हैं। आमीन। उस, इस बात को, उस वाले बिलीफ को आज हम अपने अंदर पकड़ लें, रख लें कि yes, Jesus can do it. उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद क्या हुआ, इसको जरा पढ़ते हैं मत्ती के नाइन चैप्टर नौ बीस से बाईस को।
और देखो, एक स्त्री ने जिसको बारह वर्ष से लहू बहने का रोग था, पीछे से आकर उसके वस्त्र के आंचल को छू लिया, क्योंकि वह अपने मन में कहती थी कि यदि मैं उसके वस्त्र ही को छू लूँगी तो चंगी हो जाऊँगी।
उसने क्या कहा था अपने आप को कि अगर मैं उसके कपड़े को ही छू लूँगी तो मैं चंगी हो जाऊँगी।
यीशु ने फिरकर उसे देखा और कहा, पुत्री, ढाढ़स बाँध, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है।
ये जब ये जो वाक्या हुआ तो सबसे पहले क्या हुआ था कि वो जो औरत थी वो लॉ के अगेंस्ट चली गई थी। लॉ तो कहता था कि तू अपने कमरे से ही बाहर नहीं निकल सकती। लॉ तो कहता था कि तू किसी के करीब नहीं जा सकती। तो लॉ तो यही कहता था कि अब वहीं पे अगर कोई उसको डॉक्टर ठीक कर सकता है तो ठीक कर दे, नहीं तो वो वहीं पे खत्म हो जाए, कोई उसके करीब भी नहीं जाता था। लॉ तो ये कहता था, पर उसने अपने मन में क्या सोचा? जब मैं इस तस्वीर को देख रही थी, अगर आप उसके हाथ की तरफ देखते हैं जो बड़े विश्वास से यीशु के पल्ले के, उसके हेम की तरफ उस बढ़ते हुए हाथ को देख रहे हैं। जब मैं इसको देख रही थी कि ये जो बड़ा हुआ ऐसा हाथ था, ये उसकी ब्रेक थ्रू उसको मिलने वाली थी। उसकी बिलीफ के साथ, विश्वास के साथ जो हाथ जा रहा था, पर लॉ उसके अगेंस्ट था। लॉ कहता था नहीं निकल सकती अपने घर से, लॉ नहीं था, पर ग्रेस जो है, जो ग्रेस है वो लॉ से बहुत ऊंची है। जो ग्रेस है वो इस लॉ से, शरीयत से बहुत ऊंची है। यूहन्ना के एक सेवनटीन में लिखा कि जो लॉ है, जो मूसा की तरफ से आया, लॉ तो मूसा की तरफ से आया, जो ग्रेस है, जो रहम है, जो ग्रेस एंड ट्रूथ किसकी तरफ से आई? यीशु मसीह से आई। यीशु मसीह लॉ से ऊपर हो गए, यीशु मसीह लॉ से ऊपर हो गए, यीशु मसीह ग्रेस बन गए। और आज मेरे और आपके पास कौन है? यीशु मसीह हैं। हालेलुया। यीशु मसीह जो ग्रेस है, आज हमारे ऊपर क्या है? उसका ग्रेस है, उसकी दया है, उसका रहम है, और वो रहम दया हमारे लिए काफी है to get that breakthrough. Amen. Hallelujah, hallelujah. पर लॉ तो कहता है, लॉ कहता था उसको, लॉ कहता है उसको गो अवे। लॉ क्या कहता उसको? शरीयत कहती बाहर निकल, यहां से निकल, परे जा। हालेलुया। एनिमी बहुत बार आपको कहेगा निकल, तू यहां नहीं, तेरे लिए ये जगह नहीं। वो हटाएगा, कहेगा कि तूने तो बड़े रोजे रखे, तूने तो बड़ी दुआएं करी, तू तो बड़ा यस्सु यस्सु करती है, पर तुझे तो मिला नहीं। Go away. Never listen to enemy. शरीयत कहता है, लॉ कहता है गो अवे। हालेलुया। यीशु कहता है कम टू मी। हालेलुया। यीशु कहता है कम टू मी। यीशु कहता है come to me, come to me. और जो यीशु के पास आ जाता है, हालेलुया, हालेलुया, जो विश्वास से यीशु के पास आता है तो ऐसे यीशु बाहें खोले हुए, हालेलुया, आपको छू लेता है। आमीन। तमन्ना को क्या कहा था? सात साल से, सात साल से उस डिप्रेशन की बदरू ने जब तमन्ना को पकड़ा था कि ये दवाई खानी है पूरे दिन में, ये कितना बैग भरा हुआ था दवाओं का जो पूरे दिन में खानी है। वो, वो जो लॉ था, जो मेडिकल लॉ था, मेडिकल डॉक्टर्स कहते थे तमन्ना को, क्या कहते थे कि इलेक्ट्रिक शॉक लगेंगे, ये सब चीजें। पर जीसस क्या कहते? तमन्ना कम टू मी। हालेलुया।
और क्या हुआ, क्या हुआ? बिलीव, बिलीव। तमन्ना को जब मैं पहली बार मिली, क्या कहा मैंने तमन्ना? Thirty, not me, Holy Spirit spoke through me, it's, it's Holy Spirit. तमन्ना तीस दिन दे दे मुझे अपनी जिंदगी के, थर्टी डेज मुझे दे दे अपनी जिंदगी के। और इसने क्या कहा? ये तो जीसस को नहीं जानती थी, मुझे भी नहीं जानती थी, किसी को नहीं जानती थी। इसने बिलीव किया किस पे? यीशु मसीह पे। और क्या हुआ उन तीस दिनों में? उस तीस दिनों में वो जो दवाइयां थी, जो डिप्रेशन की बदरू थी, जो ईवल था, वो गार्बेज बैग में निकल के घर से बाहर हो गया। आमीन, हालेलुया। क्योंकि ग्रेस कहता है कम टू मी। आमीन। और कम टू मी कौन आएगा यीशु के पास? जो विश्वास करता है। ग्रेस कहता, ग्रेस, जो तमन्ना को ग्रेस मिली विश्वास से, तमन्ना ने विश्वास किया था। वो जो ब्लीडिंग से औरत भरी हुई थी, आउटकास्टेड थी, उसको उसने क्या किया था? विश्वास किया था। आज जो विश्वास करेगा, तभी मैंने आपके नोट्स में लिखवाया आपसे, इट्स नॉट मी, क्योंकि पाक रूह है देने वाला, पाक रूह है उस ब्रेक थ्रू को करने वाला, पाक रूह है जो आपको ब्लेस कर रहा है। वो कहता है बिलीव, और जो बिलीव करेगा, जो आपने लिखा है उसको पूरा होता हुआ देखेगा। आमीन, हालेलुया। लॉ क्या कहता है? लॉ कहता है you are an outcast. Law कहता है उसको कि तू तो आउटकास्टेड है, तू तो आउटकास्टेड है, तू तो किसी काबिल नहीं है। शायद बहुत से लोग, बहुत सी आवाजें कान में बोलती हैं, बहुत सी आवाजें, हो सकता है डॉक्टर की हो, हो सकता है आपके मैनेजर की हो, हो सकता है किसी माँ-बाप की हो, क्योंकि वो भी शायद जीसस को नहीं जानते, कहते तू किसी काबिल नहीं है। पर लॉ जब कहता है यू आर एन आउटकास्ट, क्योंकि वो कहता है तेरी जगह नहीं है यीशु के पास, क्योंकि यीशु तो पाक हैं, यीशु तो होली हैं, तू कैसे आ सकती है यीशु के पास? यीशु कहते हैं देयर इज रूम। आमीन। यीशु कहते हैं तेरे लिए जगह है। जितना मर्जी गुनाह है, कितना मर्जी गुनाह आपको याद कराता है शैतान, आपको बार-बार आपको आपके पास्ट की, आपकी गिल्ट की बातें आपको याद कराता है। देख तू तो ऐसा करता था, तू तो अभी भी करता है।
अभी भी करता है, पर ग्रेस बुलाता है, there is room, तू आ, मैं तुझे चंगाई दूंगा। हालेलुया। माँ बाप को, माँ बाप को अपना बच्चा जब उठाना होता है कीचड़ से सना, वो बच्चे को नहीं कहते जा पहले साफ हो फिर आना फिर उठाऊंगा। माँ बाप क्या करते हैं, ऐसे ही कीचड़ वाले बच्चे को उठा लेते हैं और उसको साफ करते हैं। वो तो ऐसे ही गले से लगा लेते हैं। ऐसे ही यीशु हैं हमारे, हम गुनाह को सोचें छोड़ के आएंगे जीसस के पास। जीसस कहते there is room, come. Jesus के पास हर वक्त हमारे लिए जगह है। अगर आज भी आपकी जिंदगी में कोई गुनाह है जिसने आपको यीशु से दूर किया है, आपको आवाज आती है you are an outcast, Jesus आज आपको कह रहे हैं there is room, आ जाएं, आपके लिए यीशु की बाहों में जगह ही जगह है। हालेलुया। लॉ क्या कहता है, अगर ऐसी नापाक औरत भीड़ में आ जाती है या पाक चीज के पास चली जाती है, कंडेम करें इसको, क्या करें इसको, कंडेम की, इसको दोषी ठहराएं, उसके ऊपर दोष लगाया जाता है। जो लॉ है वो बार-बार हमें दोषी ठहराता है। जब दोषी ठहराए जाते हैं, जब हम सुनते हैं बार-बार कि yes you are wrong, you did this, you did that, तो क्या होता है, हम कभी भी, हम कभी भी कामयाबी की तरफ पहुंच ही नहीं सकते। वो बार-बार ये बात आपको कहता है, पर जीसस कहते हैं तुम्हारे तो सारे दोष रद्द हो गए। हालेलुया। रोमन्स 8:1 में लिखा, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Romeo 8 का 1 पढ़ेंगे। आपको आपका पास्ट, आपका प्रेजेंट, कोई भी चीज इस वक्त बड़े से बड़े गुनाह से भी भरे हैं, और अगर आज इस वक्त अगर यीशु ने अपने कदमों में आने का मौका दिया तो सो इसको रिसीव करें। रोमियो 8 का 1।
उनसे जब अब तो अब जो मसीह यीशु में है उन पर दंड की आज्ञा नहीं है।
अब जो मसीह यीशु में है उनको दंड की आज्ञा नहीं है। अब जो मसीह यीशु में होंगे वो तो जिस खुदा के खौफ में रहेंगे, वो गलत काम करना ही नहीं चाहेंगे, वो सोचना भी नहीं चाहेंगे। उनके लिए जो हर वक्त उसके खौफ में बने रहते हैं, जो उसके, उसके कदमों में बैठे रहते हैं, उनके लिए दंड की आज्ञा नहीं है। ये शैतान है जो बार-बार आपको एक छलावा, जो आपको लगेगा मुझे तो दंड मिल रहा है, आपको लगेगा मुझे तो पता नहीं किस बात की सजा मिल रही है। नो, वो शैतान जो है वो झूठा है, झूठों का बाप है, उसकी बात को रद्द करें। यीशु ने कह दिया तुम्हारे लिए कोई दंड की आज्ञा नहीं है। आमीन, हालेलुया। और क्या हुआ, इसने क्या किया, इस औरत ने हर चीज उसको, उसने हर चीज को पीछे छोड़ के वो भीड़ में डरती हुई, सहमी हुई, हम उसमें देखते हैं डरती हुई, ऐसे झुकी हुई सी, झुकी हुई छुपे चुपके से आके उसने ये भी हिम्मत नहीं की कि जीसस के आगे चली जाती। उसने तो मन में यही सोचा कि बस मैं जीसस का पीछे से ही उसके पल्ले का वो किनारा पकड़ लूंगी तो मैं चंगी हो जाऊंगी। और जैसे ही उसने उस पल्ले को छुआ, जैसे ही उस पल्ले को छुआ, दो बातें हुई, दो बातें हुई। एक सुपरनैचुरल क्या हुआ, यीशु के अंदर से सामर्थ्य निकला और उसकी जो फिजिकल बॉडी जो है वो हील हो गई। और अगर आज आपने यीशु को उसी विश्वास से आज उसके पल्ले को छुआ है, उसी विश्वास से जिस विश्वास से ये औरत आई थी, तो आज आप विश्वास रखें कि ये जो फिजिकल बॉडी है ये हील हो गई है। आमीन, आमीन। और दूसरी चीज क्या हुई, उस वक्त उसका जो एक डिवाइन एनकाउंटर था, उसका यीशु के साथ एक खूबसूरत रिश्ता बन गया। जीसस ने क्या कह के बुलाया, जा बेटी। हालेलुया। जब यीशु के पल्ले को छुआ, जब यीशु के पल्ले को छुआ तो वो चंगाई पाई। और जब जीसस ने उसको बेटी कह के बुलाया तो वो तो स्वर्गों की वारिस भी बन गई। आमीन, हालेलुया। तो अगर आप आज, आज आप हो सकता है पहली बार ये बात सुन रहे हो, हो सकता है हजारों बार सुनी है, पर आज इसको नए तरीके से, आज इस ब्रेक थ्रू के लिए आज आप दोबारा से यीशु के उस पल्ले को छू लें। हेम ऑफ the, उसके, उसके शॉल को, उसके गारमेंट के हेम को, उसके कोने को छू के देख लें।
और दो चीज़ें हमारे सबके साथ भी हुई। हम में से तमन्ना, क्या हुआ था? फिजिकल हीलिंग भी हुई और क्या हुआ? जीसस, जीसस में आ गई, जीसस की बेटी बन गई, जीसस की बेटी बन गई। Hallelujah, hallelujah. और आज ये हम सभी के लिए, कल तक वो रुलदे फिरदे सा ते हुन सानू यीशु मिलिया है। आमीन। कल तक उस एक, एक कमरे में, एक बेसमेंट के कमरे में मैं रोया करती थी, रो रही थी कि बस सब खत्म, अब तो जिंदगी में कुछ भी नहीं रहा, अब तो सब जिंदगी का कोई मकसद ही नहीं है। और जीसस के पल्ले को छुआ तो जीसस ने कितना कुछ कर दिया। आमीन, hallelujah. It's all about breakthrough. उस बेसमेंट के एक रूम थे जो आंसुओं से भरा रहता था, जिस कमरे में मुझे लगता था कि दीवारें मुझे क्रश कर रही हैं, क्योंकि बिल्कुल अकेले अकेले रहना, अकेले अकेले अकेले, कोई नहीं, बस जीसस थे वहां पे। जीसस और मैं काफी थे कि उस बेसमेंट में से इतना बड़ा Dua Ka Ghar बन जाने के लिए। आमीन, हालेलुया। जीसस को कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ विश्वास वाला हाथ चाहिए, ज-, विश्वास वाला हार्ट चाहिए तो हमारे लिए। हालेलुया। मरकुस 5:34 में जीसस ने कहा बेटी, तो आज यीशु हमें बेटा बेटी करके बुलाते हैं। हम, हम सर्वेंट्स नहीं हैं, हम उसने हमें अपना दोस्त, हमें बेटा बेटी, हमें वारिस बना दिया। हम आज उस बादशाहत के वारिस बन गए। तो इस दुनिया की कोई चीज़ है या नहीं है, डजंट मैटर। हीलिंग आई या नहीं आई, डजंट मैटर। वो चीज़ें जो चाहत इस दिल ने रखी वो मिली या नहीं मिली, यीशु ने हमें अपना, अपना हिस्सा बना दिया। आमीन। हम यीशु का हिस्सा बन गए। जैसे ही हमने क्या किया, यीशु के उस दामन को पकड़ा, उस पल्ले को पकड़ा। तो यीशु के पल्ले को जब आज पकड़ा है तो इसको पकड़े रहना। आमीन। तो लुक अप, हमारी जो BREAKTHROUGH है वो कहाँ से आती है? यहोवा से आती है। हमारी कामयाबी, हमारी हर तरह की सफलता, वो किसी भी तरह, वो आपकी शादी को लेकर है, आपकी जॉब को, आपकी हेल्थ को, आपके बच्चों को लेके, आपकी ज़िंदगी के या फाइनेंसेस को लेके, बिजनेस को लेके, किसी भी चीज़ को। तो कहाँ देखना है? सिर्फ अपने यीशु की तरफ देखें और देखें वो कामयाबी, वो सफलता, वो BREAKTHROUGH आपके सामने है। आमीन, हालेलुया। अब भी हम दुआ करते हैं, हम इस दुआ में लॉर्ड जीसस शुक्रगुजारी करते हैं कि हम ईमान रखते हैं। बाप जी, बाप जीसस, इस वक्त हमने आपके पल्ले को अपने दोनों हाथों से पकड़ लिया है। हम अब आपको नहीं छोड़ेंगे। इस हमारी, हम आपका जो सामर्थ है, जिस तरह से उस औरत में गया, आज हम उस सामर्थ को हम रिसीव करते हैं। हालेलुया। उस सामर्थ को रिसीव करते हैं जिसमें जिंदगी है, जिसमें डिलीवरेंस है, जिसमें बंधनों को तोड़ने की ताकत है, जो हमें आज़ाद करता है हर उस बीमारी, लाचारी, दुख, दर्द से। आज उस सामर्थ को हम सब अपने ऊपर, अपने परिवार वालों के लिए, अपनी फैमिली मेंबर्स के लिए, अपने लव्ड वंस के लिए, हमारे Dua Ka Ghar के एक एक शख्स के लिए रिसीव करते हैं। Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मजेदार सा hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah. मेरे शुक्रगुजारी करते हैं खुदा की। कम्युनियन, यस, एक बात मैं कहना चाहूंगी। आज शायद आप ये, अ, एरल पीछे ऑल्टर वाली जो तस्वीर थी वो दे देना। जो लोग, हो सकता है आपने जीसस को बड़ी देर से कबूल किया हुआ है, पर फिर भी आपके और यीशु के बीच में कहीं पे गैप आ गया हो। हो सकता है कि आप, आ, आपने जीसस को कभी रिसीव ही नहीं किया, क्योंकि आज अभी जिंदगी है, अभी सांस चलती है, तो ये वो वक्त है अगर आपके और यीशु के बीच में कोई अगर दूरी आ गई है तो आज उस दूरी को ख़त्म करेंगे। अगर आपकी ज़िंदगी में आज तक यीशु नहीं थे तो आज यीशु की आवाज़ को सुने, वो बुलाता है। आज आप में से जो अपना दिल यीशु को देना चाहते हैं तो ये वो मौका है कि अपना दिल यीशु को दे दें। आपके गुनाह की बीच में दूरी आ गई, आपको लगा आपका गुनाह आ गया बीच में, आप यीशु से दूर हो गए। आज इस वक्त अपने दिल के ऊपर हाथ रखें, आज बड़े ईमान से अपने दिल के ऊपर हाथ रखें और आज अगर आप अपना दिल यीशु को देना चाहते हैं तो आज अपना दिल यीशु को दे दें। अगर आज आप जीसस को अपना मुक्तिदाता रिसीव करना चाहते हैं तो अपना दिल यीशु को दें। आज अगर आप यीशु को रिसीव करते हैं, मानते हैं कि जीसस आपके गुनाहों के लिए इस दुनिया में आए, हमारे गुनाहों की खातिर सूली पे चढ़े और फिर तीसरे दिन मुर्दों से जी उठे, और आज जैसे वो जिंदा हैं जो यीशु को रिसीव करते हैं, यीशु में डूब जाते हैं, वो भी हमेशा की जिंदगी पाते हैं। तो आज, आज अपना दिल अगर यीशु को देना चाहते हैं तो ये वक्त है, अपना दिल यीशु को दे दें, अपना दिल यीशु को दे दें। अपने दिल के ऊपर हाथ रखें और ये निशानी है, पाक रूह को दिख रहा है, आप दुनिया के किसी भी कोने में हैं, आप सुनते हैं, आप अपना दिल यीशु को देना चाहते हैं, पाक रूह देखता है एक एक को, क्योंकि जिसका नाम जिंदगी की किताब में होगा वो ही सिर्फ स्वर्ग में एंटर होने पाएगा। हालेलुया। मैं आप सबके लिए दुआ करना चाहती हूँ, जिसने भी आज अपना दिल यीशु को दिया, जो भी आज यीशु के हो गए, लॉर्ड जीसस, बड़ी खुशी मनाई जाती है स्वर्गों में जब एक गुनहगार आपके पास आता है। खुदा बाप जी, मुझे नहीं पता, पर पाक रूह आप तो एक एक को देखते हैं। जिस जिसने अपना दिल आज आप, आपको दिया, यीशु को दिया, आज उसकी ज़िंदगी के लिए हम ब्लेसिंग्स को रिलीज़ करते हैं, हमेशा की ज़िंदगी को रिसीव करते हैं, उसकी सैल्वेशन को रिसीव करते हैं। पाक रूह आप उनमें भर जाएं, उन, उनको भर दें अपने आप से, और वो हमेशा की ज़िंदगी पाएं यीशु के नाम में। आमीन, आमीन, आमीन।
Praise the Lord everyone. मैं मोनिका क्रिश्चियन आपको Dua Ka Ghar से वेलकम करती हूँ। गॉड ब्लेस यू ऑल। मैं स्पेशली आप सब हमारे ऑनलाइन व्यूअर्स के लिए एक थैंक यू लेके आई हूँ। शुक्रगुजारी आप सबकी, आपकी बड़े अप्रिसिएशन की कि आप हमारे वीडियोस को, हमारे सरमन्स को, हमारी सर्विस को ज्वाइन करते हैं, उसको लाइक करते हैं और आप अपनी फैमिली के साथ शेयर करते हैं। और बहुत सारे हम मिरेकल्स को देख रहे हैं, बहुत सारी बदली हुई ज़िंदगियों को देख रहे हैं। तो आप इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहें, इसी तरह हमें कनेक्ट करें और जब आप इस कलाम को सुनें तो बाकियों को भी आप ज़रूर, अ, इसको शेयर करें ताकि जो ब्लेसिंग आपको मिल रही है बाकी सबको भी वो ब्लेसिंग मिल सके। God bless you all.